Hello everyone, welcome to Adda247 School. मैं राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में हम कक्षा 12 की पुस्तक वितान भाग 2 के अध्याय संख्या 3, जिनके लेखक का नाम है ओम थानवी। ओम थानवी जी ने हमारी पाठ्य पुस्तक में उनके द्वारा रचित एक यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट ताज यानी रिपोर्ट का मिला जुला रूप है, जिस रचना का नाम है अतीत में दबे पाँव। अतीत में दबे पाँव यानी कि अतीत यानी बीता हुआ बहुत दिनों से पहले, यानी कि कहा जाए तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा नामक शहरों के बारे में इसमें बताने की कोशिश की है और ज़्यादातर हमें इसमें जानकारी मोहनजोदड़ो शहर के बारे में प्राप्त होगी। तो बच्चों, इस सेशन में हम लोग इनका जीवन परिचय के साथ साथ ओम थानवी जी का जो इन्होंने एक अतीत में दबे पाँव यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप जो रचना लिखी है उसके सारांश रूप में भी हम लोग पढ़ेंगे। तो बच्चों ध्यान से समझना है आप लोगों को। तो इस सेशन में हम लोग क्या देखेंगे, इस सेशन में हम ओम थानवी जी का जीवन परिचय देखेंगे और साथ में ही अतीत में दबे पाँव यात्रा वृत्तांत का सारांश। यानी कि ये देखो, यात-, वैसे तो अतीत में दबे पाँव क्या यात्रा वृत्तांत और किसका यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है, ये आपको ध्यान रखना है। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है वो एक ऑप्शन ही देगा आप लोगों को, यहाँ से क्या तो यात्रा वृत्तांत दे देगा या रिपोर्ट। रिपोर्ट दे नहीं सकता क्योंकि रिपोर्ट का इसमें बहुत कम मिला जुला रूप है। तो वैसे तो हम कह सकते हैं कि पूरा का पूरा क्या है यात्रा वृत्तांत है, ठीक है। वैसे हम पूरा यदि पूरी स्पष्ट बात कहें तो क्या कहेंगे, अतीत में दबे पाँव यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का क्या है मिला जुला रूप है, तो उसका सारांश हम लोगों को देखना है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो मूल हमारा यात्रा वृत्तांत है अतीत में दबे पाँव उसको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम लोग अभ्यास प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो बच्चों आप लोग ये अच्छे से पढ़ना, फिर नेक्स्ट वीडियो ये भी अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद जो हम थर्ड वीडियो में देखेंगे अभ्यास प्रश्नों की चर्चा करेंगे, तो वह हमें देखना है और उसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए जब हम उन्हें हल करेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों वीडियो आप लोगों को अच्छे समझ में आना चाहिए। तो बच्चों ये सब हमें कहाँ पढ़ने को मिलता है, यह सब हमें हमारे पाठ्य पुस्तक है वितान भाग 2। तो ध्यान रखना बच्चों, कक्षा 12 पुस्तक का नाम वितान भाग 2, अध्याय संख्या 3 और लेखक का नाम क्या है ओम थानवी। अब आप लोगों से पूछ लिया जाए कि ओम थानवी जी ने हमारे पाठ्य पुस्तक में वितान भाग 2 में कौन सा, कौन सी रचना लिखी, उस रचना का नाम बताइए, तो क्या है अतीत में दबे पाँव। तो हम लोग क्या देखने वाले हैं बच्चों, जीवन परिचय किनका, ओम थानवी जी का, ठीक है। तो हम लोग इस सेशन में ओम थानवी जी के जीवन परिचय के बारे में चर्चा करेंगे। मैं आप लोगों को बता दूं, ओम थानवी जी का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में होता है और इसकी इनकी दीक्षा, शिक्षा दीक्षा होती है बीकानेर शहर में होती है, बीकानेर जिले में होती है। बीकानेर जिले किस राज्य में पड़ता है दोस्तों, राजस्थान राज्य में पड़ता है, ठीक है। तो जीवन परिचय में जन्म की बात करें तो इनका जन्म 1957 अर्थात उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में होता है। और शिक्षा दीक्षा की बात करें तो कहाँ होती है दोस्तों, बीकानेर में। तो समझ में आया, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में जन्म होता है और शिक्षा दीक्षा यानी शिक्षा कहाँ से प्राप्त करते हैं, बीकानेर जिले से। और किस राज्य में पड़ता है, बीकानेर राजस्थान राज्य में पड़ता है।
ठीक है। और इन्होंने व्यावसायिक शिक्षा में यानी कॉमर्स जो विषय होता है ना, एम कॉम उसी से करते हैं ये। और राजस्थान विश्वविद्यालय से व्यावसायिक प्रशासन में एम कॉम किया, राजस्थान विश्वविद्यालय राजस्थान यानी कि ये जयपुर, ठीक है। तो व्यावसायिक प्रशासन में इन्होंने क्या किया, एम कॉम किया, क्योंकि जैसे कॉमर्स वाले सब्जेक्ट होता है जिसमें बी कॉम करने के बाद एम कॉम किया जाता है, ठीक है। तो एम कॉम किस विषय से किया, व्यावसायिक प्रशासन, प्रशासन से। व्यवसाय की हम बात करें तो यहाँ बच्चों व्यवसाय मूल शब्द है और एक प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो फिर क्या हो जाता है, व्यावसायिक हो जाता है, ठीक है। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के महासचिव भी रहे और ये ओम थानवी जी हैं, ये महासचिव रहे किनके, एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के। 1980 से उन्नीस सौ नवासी तक 9 वर्ष राजस्थान पत्रिका में रहे। देखो जो वर्तमान में राजस्थान में राजस्थान पत्रिका एक समाचार पत्र चलता है, जिसमें इन्होंने 1980 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक यानी 9 वर्ष तक ये राजस्थान पत्रिका में भी कार्यरत थे, इन्होंने कार्य किया है। इतवारी पत्रिका के संपादन में संपादन ने साहित्यिक साप्ताहिक को विशेष प्रतिष्ठा दिलाई, यानी कि एक इतवारी पत्रिका के संपादन में साप्ताहिक को विशेष प्रतिष्ठा भी दिलाई है। सजग और बौद्धिक समाज में इतवारी पत्रिका ने अपने दौर में विशेष स्थान बनाया है। तो ध्यान रखना बच्चों, इन्होंने एम कॉम किया व्यावसायिक प्रशासन से और साथ में ही ये एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के महासचिव भी रहे हैं और 80 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक ये राजस्थान पत्रिका में कार्य किया इन्होंने और इतवारी पत्रिका संपादन इन्होंने बहुत ज़्यादा लोकप्रिय बनाया है और इतवारी पत्रिका बहुत ज़्यादा लोक प्रसिद्ध भी हुई है। अपने सामाजिक और सांस्कृतिक सरोकारों के लिए जाने जाते हैं, यानी कि अपने सामाजिक और सांस्कृतिक सरोकारों, यानी कहने का तात्पर्य समाज के में के समाज के लोगों के लिए बहुत अच्छे से कार्य किए हैं और साथ में वहाँ की संस्कृति के लिए बहुत ही जो आंदोलन हुआ उनमें सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, साथ में लोगों को सजग करने के लिए भी ये बार-बार मुहिम चलाते रहे हैं। अभिनेता और निर्देशक के रूप में स्वयं रंगमंच पर सक्रिय भी रहे। देखो अभिनेता और निर्देशक के रूप में स्वयं रंगमंच पर, जैसे कि आता है ना, आज आप लोगों ने सुना होगा किसी फिल्म का कोई डायरेक्टर है और वही अभिनेता, जैसे अजय देवगन है, निर्देशक भी हैं और अभिनेता भी हैं, तो उसी प्रकार इन्होंने भी रंगमंच पर निर्देशक के साथ साथ में अभिनेता की भूमिका भी स्वयं ने ही निभाई है। साहित्य, कला, सिनेमा, वास्तुकला, पुरातत्व और पर्यावरण में गहन दिलचस्पी रखते हैं, यानी कह सकते हैं यानी कि सभी विषयों में इनको बहुत अच्छी जानकारी थी, यानी कि साहित्य के क्षेत्र में भी, कला के में भी, सिनेमा, वास्तुकला, पुरातत्व और पर्यावरण में गहन ही इनको जानकारी, दिलचस्पी, यानी इनको बहुत अच्छी अत्यधिक रुचि थी उसमें। 80 के दशक में centre for science environment C S E की फेलोशिप पर राजस्थान के पारंपरिक जल स्रोतों पर खोजबीन कर विस्तार से लिखा है, यानी कि 80 के दशक में, यानी कि 1980, यानी कि 80 के दशक में centre for science environment C S E, यानी कि C S E centre for science environment की फेलोशिप पर राजस्थान के पारंपरिक जल स्रोतों पर खोजबीन कर विस्तार से लिखा है। देखो कितनी अच्छी बात है, यानी 1980 यानी 80 के दशक में इन्होंने सेंटर फॉर साइंस एनवायरनमेंट की फेलोशिप पर राजस्थान के पारंपरिक जल स्तरों पर इन्होंने खोजबीन करके क्या लिखा है, विस्तार से इसको लिखा है। यानी कह सकते हैं पीएचडी की उपाधि इन्होंने से इसी से प्राप्त की है। पत्रकारिता के लिए अन्य पुरस्कारों के साथ गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार भी प्राप्त किया है। यानी कहने का तात्पर्य क्या है, इन्होंने बहुत सारे पुरस्कार प्राप्त किए हैं, उसके साथ साथ इन्होंने गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार भी प्राप्त किया है, यानी इन्होंने इनसे सम्मानित हुए हैं। 1999 से संपादक के नाते दैनिक जनसत्ता दिल्ली और कलकत्ता के संस्करणों का दायित्व संभाला, यानी कि 1999 से, यानी कि 1999 से संपादक के नाते, यानी संपादक के तौर पर एक दैनिक यानी रोजाना एक जनसत्ता अखबार निकलता था। कहाँ कहाँ से? दिल्ली और कलकत्ता दोनों शहरों के संस्करणों का दायित्व ये खुद ही संभालते थे। अब देख लो आप लोग, यानी कि 80 से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक किसमें? राजस्थान पत्रिका में, राजस्थान पत्रिका में कार्य किया और एडिटर्स गिल्ड्स ऑफ इंडिया में भी महासचिव रहे हैं और व्यावसायिक प्रशासन में इन्होंने एमकॉम किया है और 1999 से संपादक के नाते जनसत्ता जो अखबार निकलता है रोजाना, वो दिल्ली और कलकत्ता के संस्करणों का दायित्व भी ये संभालते थे। पिछले 17 वर्षों से इंडियन एक्सप्रेस समूह के हिंदी दैनिक जनसत्ता में संपादक के रूप में कार्यरत हैं। कहने का तात्पर्य है पिछले 17 वर्षों से, कितने वर्षों से? 17 वर्षों से इंडियन एक्सप्रेस समूह के हिंदी दैनिक जनसत्ता जो अखबार निकलता था, पत्रिका निकलती थी, उसके संपादक के रूप में ये कार्य कर रहे हैं। तो याद रखना बच्चों, कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखो, 1999 से संपादक के नाते दैनिक जनसत्ता दिल्ली और कलकत्ता संस्करण को संभाला और पिछले 17 वर्षों से इंडियन एक्सप्रेस समूह के हिंदी दैनिक जो जनसत्ता अखबार था उसके संपादक के रूप में ये कार्यरत हैं। अब देखो पाठ का सारांश, यानी कि इन्होंने पाठ कौन सा लिखा है यहाँ पे, अतीत में दबे पांव। और अतीत में दबे पांव मैंने बताया है क्या, एक यात्रा वृत्तांत, ध्यान से समझना, यात्रा वृत्तांत तथा रिपोर्ट का मिला जुला रूप है, रिपोर्ट का मिला जुला रूप है। यानी कि अतीत में दबे पांव इतिहास हमें दिशा दे सकता है, ऐतिहासिक नगर सभ्यता के विकास को दिशा दे सकता है। यानी कि यात्रा वृत्तांत क्या होता है, यानी कि कहीं पर हम घूमने जाएं, कहीं पर हम यात्रा करने के लिए गए, ठीक है, और यात्रा करने के बाद जैसे हम घर आते हैं तो उसको हम लिपिबद्ध कर देते हैं, शब्दबद्ध कर देते हैं, वह कहलाता है यात्रा वृत्तांत। यानी कि आप जहाँ पर भी घूमने जा रहे हो, घूम करके आप लोग जैसे ही आए या जाते, यानी कि कुछ समय वहाँ पे मिल गया तो उसको लिख लिया कि हमने ये देखा, ऐसी घटना हमारे सामने हुई, तो उसको आप लिख देते हो, यात्रा वृत्तांत कहलाता है। रिपोर्ट क्या होती है? किसी भी घटना को रिपोर्ट कहा जाता है, यानी इनके सामने कोई घटना घटी होगी और उसको कब, यात्रा के दौरान, तो उस घटना के साथ साथ में उस यात्रा को लिखना क्या कहलाता है? यात्रा वृत्तांत तथा रिपोर्ट का मिला जुला रूप क्या लिखा उन्होंने? अतीत में दबे पांव। अब अतीत में दबे पांव हमें इतिहास हमें दिशा दे सकता है, तो ऐतिहासिक नगर सभ्यता के विकास को दिशा दे सकते हैं। यानी कि देखो ऐतिहासिक नगर सभ्यता, इसी में इतिहास शब्द है, इतिहास शब्द में एक प्रत्यय जोड़ देते हैं तो क्या हो जाता है? ऐतिहासिक हो जाता है। इस संदर्भ में यह रचना ओम थानवी की यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है। ध्यान रखना बच्चों, ये बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है। यानी अतीत में दबे पांव गद्य रचना में, गद्य विधा में क्या है? यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप। और रिपोर्ट से ही जब साहित्यिक रचना शैली में लिख दिया जाता है, साहित्यिक शैली में लिख दिया जाता है, तो वह रिपोर्ताज कहलाता है। आपने नाम सुना होगा रिपोर्ताज। तो रिपोर्ट को जब साहित्यिक शैली में लिख देते हैं तो वह रिपोर्ताज बन जाता है। तो इस संदर्भ में यह रचना ओम थानवी की यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है, जो अब तक के ज्ञान में भारतीय भूमि ही नहीं विश्व फलक पर गठित सभ्यता की सबसे प्राचीन घटना को उतने ही सुनियोजित ढंग से पुनर्जीवित करता है, जितने सुनियोजित ढंग से उसके दो महानगर मोहनजोदड़ो और हड़प्पा बसे थे। यानी कि जिस प्रकार से जो घटना घटित होती है उसको सुनियोजित ढंग से पुनर्जीवित करना, दोबारा से जीवित करना, पुनर् प्लस जीवित यानी पुनर् यानी दोबारा और जीवित यानी जीवित करना, जितने सुनियोजित ढंग से उसके दो महानगर मोहनजोदड़ो और हड़प्पा बसे हैं, यानी कि इन दो नगरों को इन्होंने पुनर्जीवित करने की कोशिश की है। किस रचना के द्वारा? अतीत में दबे पांव के द्वारा। लेखक ने टीलों, स्नानघरों, मृद भांडों, कुओं, तालाबों, मकानों व मार्गों से प्राप्त पुरातत्वों में मानव संस्कृति की उस समझदार भावात्मक घटना को बड़े इत्मीनान से खोज खोज कर हमें दिखलाया है, जिससे हम इतिहास की सपाट वर्णनात्मकता से ग्रस्त होने की जगह इतिहास बोध से तर होते हैं। जिस प्रकार सिंधु घाटी सभ्यता एक समय प्राणाधार से तरती। कहने का तात्पर्य क्या है इसमें, जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो दो महानगर थे मोहनजोदड़ो और हड़प्पा, उसके बारे में, तो उसमें इन्होंने टीलों, स्नानघरों, मृदभांडों, कुओं, तालाबों, मकानों, मार्गों से प्राप्त पुरातत्वों में मानव संस्कृति उस समझदार भावात्मक घटना को बड़े इत्मीनान से खोज खोज कर हमें दिखलाया है, जिससे हम इतिहास की सपाट वर्णनात्मक से ग्रस्त होने की जगह इतिहास बोध से तर यानी होते हैं।
जिस प्रकार सिंधु घाटी सभ्यता एक समय प्राणाधार से तरसी, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता में सभी के प्राण सुरक्षित थे, सभी जीवित थे, सभी अच्छे तरह से जीवन यापन कर रहे थे। सिंधु सभ्यता के सबसे बड़े शहर मोहनजोदड़ो की नगर योजना अभिभूत करती है, यानी कि इस जो अध्याय जो रचना है ये ओम थानवी जी की अतीत में दबे पाँव, इसमें मोहनजोदड़ो के बारे की बारे में बताया गया। ये गांव नहीं था, एक नगर, एक शहर, उसके बारे में हमें बताने की कोशिश की है। वह आज के सेक्टर मार्का कॉलोनियों के नीरस नियोजन की अपेक्षा ज़्यादा रचनात्मक थी, क्योंकि उसकी बसावट शहर के खुद विकसने का विकसित या विकसने का अवकाश भी छोड़कर चलती है। कहने का तात्पर्य क्या है, आज के वर्तमान समय में जो सेक्टर मार्का कॉलोनियों के नीरस, नीरस यानी जिसमें रस नहीं है, नियोजन की अपेक्षा ज़्यादा रचनात्मक थी, क्योंकि उसकी बसावट शहर के खुद विकसने का अवकाश भी छोड़कर चलती थी। पुरातत्व के निष्प्राण पड़े चिन्हों में चिन्हों से एक जमाने में आबाद घरों, लोगों और उनकी सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक व आर्थिक गतिविधियों का पुख्ता अनुमान किया जा सकता है। वह सभ्यता ताकत के बल पर शासित होने की जगह आपसी समझ से अनुशासित है, यानी सिंधु घाटी सभ्यता का जो नगर था, महानगर था मोहनजोदड़ो, उसमें ताकत के बल पर शासित होने की जगह आपसी समझ से वह क्या थी, अनुशासित थी। उसमें भव्यता थी, आडंबर नहीं था, यानी भव्यता थी लेकिन आडंबर बिल्कुल भी नहीं था। उसकी खूबी उसका सौंदर्य बोध था, यानी कि उसकी खूबी उसका सौंदर्यात्मकता, यानी कि यानी उस समय भी पक्के पक्की ईंटों से जल निकासी के लिए नालियाँ बनाना, पक्के पक्की सड़कें बनाना, पक्के पक्के मकान बनाना, जलकुंड बनाना, मृदबांध बनाना, मतलब इन चीज़ों से हमें लगता है कि वो एक ताकत के बल पर नहीं, एक अनुशासन के बल पर पुनर्जीवित हुई थी वह एक नगर योजना, जिसमें भव्यता थी, आडंबर नहीं था और उसकी खूबी सौंदर्य बोध था, जो राजपोषित या धर्म पोषित न होकर समाज पोषित था, यानी राजपोषित भी नहीं था, धर्म पोषित भी नहीं था, लेकिन कैसा था, समाज पोषित था। कौन? मोहनजोदड़ो। अतीत की ऐसी कहानियों के स्मारक चिन्हों का आधुनिक व्यवस्था के विकास अभियानों की भेंट चढ़ते जाना भी लेखक को कचोटता है। अब देखिए शब्द छवि, यानी कुछ शब्दार्थ आए हैं तो हमें उनको जानने की कोशिश करते हैं और वो हमें पाठ को समझने में भी कुछ कुछ ज़्यादा ही आ, सरलता से प्राप्त हो जाएगा। यानी कहने का तात्पर्य क्या है, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनको हमें अर्थ समझ में आ गया तो हमें पाठ को पढ़ते समय, मूल रचना को पढ़ते समय कोई दिक्कत नहीं आती है। पहला शब्द है मोहनजोदड़ो। इसका अर्थ क्या है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित पुरातात्विक स्थान जहां सिंधु घाटी सभ्यता बसी थी। मोहनजोदड़ो का अर्थ है मुर्दों का टीला। वर्तमान समय में इसे मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। यानी कि ये जो मोहनजोदड़ो है ये वर्तमान में मोहनजोदड़ो, मोहन की जगह क्या हो गया, मोहन हो गया है। अब ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है, पुरातात्विक स्थान है।
यह सिंधु घाटी सभ्यता में बसी थी। मोहन मोहनजोदड़ो का अर्थ है मुर्दों का टीला। वर्तमान समय में इसे मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत का पुरातात्विक स्थान है। देखो मोहन मोहनजोदड़ो तो है पाकिस्तान के सिंध प्रांत का पुरातात्विक स्थान है और हड़प्पा है वह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के पुरातात्विक स्थान है, जहां सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा प्रमुख नगर बसा है। कहने का तात्पर्य क्या है दोस्तों, यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख शहर के बारे में बताया गया है, एक मोहनजोदड़ो है, दूसरा है हड़प्पा। अब जो मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो है पाकिस्तान के सिंध प्रांत का पुरातात्विक स्थान है और यह जहाँ सिंधु घाटी सभ्यता बसी थी। और मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मुर्दों का टीला। वर्तमान में ये इस समय इसे मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। हड़प्पा है वह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत का पुरातात्विक स्थान है और जहां सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा प्रमुख शहर बसा था। कहने का तात्पर्य क्या है, यहाँ जो जिस नगरीय क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे वह है मोहनजोदड़ो, जिसे वर्तमान समय में मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है इल्हाम। इल्हाम का अर्थ क्या होता है? अनुभूति। इल्हाम का अर्थ क्या होता है? अनुभूति कराना या अनुभूति। कसीदेकारी। कसीदेकारी क्या होता है? कपड़ों पर फूल या चित्र अंकित करने की कला। यानी कसीदा होता है ना, जैसे छोटी छोटी सुई से इस प्रकार इस प्रकार चित्र चित्र बनाते हैं। जैसे मान लो ये सुई है, ऐसे इस प्रकार से होता है ना। अब ये तो बिल्कुल बिंदु बिंदु तो नहीं हो रहा, इस प्रकार चित्र चित्र बनाते हैं। कुछ भी कोई भी चित्र बना दो किस प्रकार से आप इस प्रकार से, इसे कहा जाता है कसीदाकारी। क्या कहा जाता है? कसीदाकारी। ठीक है। गुलकारी क्या होता है? कसीदाकारी कपड़ों पर फूल चित्र अंकित करने की कला। यानी कि कसीदेकारी तो क्या होता है? कपड़ों पर फूल चित्र अंकित करने की कला। और गुलकारी क्या होता है? कसीदाकारी को, यानी कपड़ों पर फूल चित्र अंकित करने की कला है। ठीक है। तो ये था बच्चों ओम थानवी जी के जीवन परिचय के साथ साथ हम लोगों ने क्या देखा, जो अतीत में दबे पांव यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है उसका सारांश रूप में पढ़ा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you so much.